साथियों, करोना की शुरुवात में देश में केवल एक ही टेस्टिंग लेप थी, लेकिन आज तहाई हजार से जादा लेप्स काम कर रहे हैं, शुरू में कुछ सो टेस्ट एक दिन में हो पाते थे, अब बीस नाक से जादा टेस्ट एक दिन में होने लगे हैं, अब तक इतना बड़ा काम इन साथियों की वज़े से ही संभव हो रहा है। कितने ही frontline workers सेंपल collection के काम में लगे हुई हैं। संकरमित मरीजियों के बीच जाना, उनका सेंपल लेना, इस कितनी सेवा का काम है। अपने बचाव के लिए इन साथियों के इतनी गर्मी में भी लगातार PPE कीट पहन के ही रहना पड़ता है। इसके बाद ये सेंपल लेब में पहुंचता है। इसलिए जब मैं आप सब के सुझाव और सवाल पढ़ रहा था, तो मैंने ताई किया कि हमारे इन साथियों की भी चर्च जरूर होनी चाहिए। इनके अनुभवों से हमें भी बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो आईए दिल्नी में एक लेब टेक्निशन के तोर पर काम करने वाले हमारे साथ ही प्रकाश कानपाल जी से बात करते हैं। प्रकाश जी नमस्कार। नमस्कार आदेनी प्रदान मंत्री जी। प्रगास जी सबसे पहले तो आप मन की बात के हमारे सभी स्थोताओं को अपने बारे में बताईए आप कितने समय से ये काम कर रहे हैं और कोरोना के समय आपका क्या अनुभव रहा है क्योंकि देश के लोगों को इस प्रकार से नर्टिवी पर दिखते हैं नर्खबार में दि कि देश में काम कैसे हो रहा है सर मैं दिल्ली सरकार के स्वास्थ संस्तान इंस्टूट ऑफ लिवरेंट बिलियरी साइंसिस नाम के हॉस्पिटल में पिछले तस वर्सों से लैब टैक्निक्शन के रूप में कारगरत हूं मेरा स्वास्त छेटर का अनुभव हूं 22 वर्सों क मैं ILBS के वायरोलोजी डिपार्टमेंट के अधिरस्त कोवीड टैस्टिंग लैब में कारी कर रहा हूं निसंदे कोवीड महामारी में स्वास्ते संबंदित सभी साधन संसाधनों पर अतियादिक दवा पड़ा पर मैं इस संगर्स के दौर को नीजे तोर पर इसमें ऐसा उस करता है और सर्थ जब हम रास्ट के मनोता के समाच के अपेक्षा के और आशा के अनुव अपने स्तर पर जो की एक बूंद के बराबर है हम उसके काम करते हैं खरा उतरते हैं तो एक गोरों की अनुभूती होती है कभी जब हमारे घरवाले भी आशनकित होते हैं या थोड़ तुलना में तो हमारा जोखिम जो है कम है बहुत कम है तो वो भी इस चीज को समझते हैं और मेरे साथ में एक तरह से वो भी सहय करते हैं और वो भी इस आपदा में समान रूप से जो भी सहय होगे उसमें अभी सहवागीता निभाते हैं प्रकास जी एक तरफ सरकार सब को कह रहे हैं कि दूरी रखो दूरी रखो कोरोना में एक दूसरे दूर और आपको तो सामने से होकर कि कोरोना के जिवानों के बीच में रहना ही पड़ता है सामने से जाना पड़ता है तो यह अपने आप में जिन्दगी को संकट में डालने वाला मारमन रहता है तो परिवार को च तो बोज भी बढ़ा होगा लेकिन अपनी सुरिक्षा के लिए भी ती साफजाने रखते हैं कि रखते हैं बिलकुर रखते हैं सर हमारे आईलबिस की जो लेब है वो डवलुएचे से माननीता प्राप्त है तो जो सारे प्रोटोकॉल है वो इंटरनाशनल स्टेंड़ के हैं हम तो प्रोटोकॉल है तो उस प्रोटोकॉल के तहट काम करते हैं तो सर ये भी इश्वर की कृपा है कि मेरा परिवार और मेरे जानने वाले अधिकतर जो अभी तक इस संक्रमण से बचे हुए हैं तो एक चीज़ है कि अगर आप साबधानी रखते हैं और साय्यम बरतते हैं तो आप थोड़ा फोत इसे बचे रह सकते हैं प्रकाश जी आप जैसे हजारों लोग पिछले एक साल से लेब में बैठे हैं और इतनी जहमत कर रहे हैं इतने लोगों को बचाने का काम कर रहे हैं जो देश आज जान रहा है तेकिन प्रकाश जी मैं आपके माध्यम से आपकी बिरादरी के सभी साथियों को रदय पुरुवक धन्यबाद करता हूं देश वासियों की तरफ से धन्यबाद करता हूं और आप स्वस्त रहिए आपका परिवार स्वस्त रहे मेरी बहुत शूप कामना है धन्यबाद प्रदान मत्री जी मैं आपका बहुत बहुत आबारी ह कि सेवा की सुगन हम तक पहुंच रही है इन बातों में हजारों लाखों लोगों का सिवा भाव तो दिखता ही हैं हम सभी को अपने जिम्मेदारी का भी बहुत होता है जितनी महनत और लगन से भाई प्रकाश जी जैसे हमारे सासी काम कर रहे हैं उतनी ही निस्टा से उनका सह योग कोरोना को हराने में बहुत मदद करेगा